पेंशन धारक व पेंशन भोगियों OROP-3 पेंशन पर ताजा अपडेट निकल के आ गई है। OROP-3 पेंशन अगस्त के अंत तक आपको देखने को मिल सकती है। यहाँ पे एक टेबल भी जारी किया गया है और 28 अगस्त 2024 की बेस ईयर 2023 को लेते हुए OROP-3 की बहुत ही बेहतरीन, शानदार और लाजवाब न्यूज निकल के आ गई है। सभी पेंशन धारक व पेंशन भोगियों की कितनी परसेंट की बढ़ोतरी हुई है OROP-3 में, ये तो पता चलेगा ही। साथ में प्री 2006 और पोस्ट 2006 जितने भी हमारे पेंशन धारक है मिनिमम और मैक्सिमम के साथ अपना देख पाएंगे एरियर। सभी भूतपूर्व सैनिकों को बता दें OROP-3 पर आप लोगों को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है और अगस्त के अंत में खाते में आएंगे पेंशन और पेंशन में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा आपका जो एरियर है। सभी भूतपूर्व सैनिक और हमारे military veterans, army, navy, air force के रिटायर्ड पर्सन जितने भी हमारे भूतपूर्व सैनिक देख रहे हैं, आप लोग सबसे पहले क्या कीजिए, नीचे देखिए। नीचे क्यों देखना है, क्योंकि सब्सक्राइब नहीं करते हैं आप, वीडियो को तो देखते हैं सब्सक्राइब नहीं करते, तो जल्दी से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नीचे एक सब्सक्राइब का बटन दिया हुआ है, बगल में एक छोटी सी घंटी है जिसको बेल आइकन बोला जाता है, दोनों को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आगे भी one rank one pension OROP-3 की न्यूज़ आपके फ़ोन पे आपको सबसे पहले मिल पाए। सभी भूतपूर्व सैनिक इस चीज़ को ध्यान देंगे। चलिए, OROP के तहत हर पाँच साल में पेंशन बढ़ाई जाती है। एक जुलाई 2024 में से पहली बार मोदी सरकार ने OROP को लागू किया था, उसके बाद इसमें जुलाई 2019 से रिवीजन किया था। हालांकि इस मामले को कोर्ट में भी था, इसलिए ये मिलने में लंबित हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने 2023 को इसको देने का आदेश दिया और इसके फ़ायदे, इसका फ़ायदा 1 जुलाई 2019 से एक, इसका फ़ायदा 1 जुलाई 2019 से एरियर के रूप में देने का निर्देश लिया। आप लोगों को बता दें OROP-3 आप लोग सभी भूतपूर्व सैनिक बेसब्री से देखिए इंतजार कर रहे हैं। यहाँ पे साफ साफ लिखा भी हुआ है OROP-3 को, OROP-3 कब मिलेगा, इसको लेकर बहुत सारे पेंशन भोगी हमें कमेंट्स भी करते हैं, कितना बढ़ेगा इसके लिए भी कमेंट्स करते हैं। लेकिन मैं उनको साफ साफ शब्दों में जवाब देना चाहता हूँ कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब तो किए हो ना, ठीक है। आप लोग को बता दूं कि हर रैंक की बढ़ोतरी हुई है, हर रैंक की बढ़ोतरी हुई है OROP-3 में 3 से 4 हज़ार रुपये। तो आपको टेंशन लेना बिल्कुल नहीं है, आप लोगों को बस अपना अपना वीडियो देखते रहना है, टेबल देखते रहना है और अपना पता करना है कि कितना एरिया बन रहा है, क्या चल रहा है, करंट अपडेट क्या है, वर्तमान स्थिति OROP-3 की। इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है।